इस वीडियो में हम बात करेंगे Bhartiya Nyaya Sanhita के Section 75 के बारे में। ये बात करता है सेक्सुअल हैरेसमेंट की। BNS के Section 74 में हमने ये जाना था कि जब कोई व्यक्ति किसी भी वुमेन पर असॉल्ट करता है या क्रिमिनल फोर्स का यूज़ करता है विथ इंटेंशन कि वो उसकी मोडेस्टी को आउटरीच करेगा, तो उसे पनिशेबल ऑफेंस बनाया गया है। उसी तरह से सेक्सुअल हैरेसमेंट को भी डील करता है Section 75। और सेक्सुअल हैरेसमेंट किसी भी वुमेन का होना कब माना जाएगा, इसके लिए भी चार क्लॉज इसके अंतर्गत बताए गए हैं कि अगर इन चारों में से कोई भी चीज़ किसी वुमेन के साथ होती है तो ये माना जाएगा कि उस वुमेन का सेक्सुअल हैरेसमेंट किया गया है। तो पहला क्लॉज है कि किसी भी वुमेन से फिजिकल कांटेक्ट बनाने की कोशिश करना, लाइक उसे छूने की कोशिश करना, पकड़ना, बैड टच करना इत्यादि, ये सभी फिजिकल कांटेक्ट बनाने की कोशिश करना के अंतर्गत ही शामिल किए गए हैं। तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो वो भी सेक्सुअल हैरेसमेंट है। और दूसरा क्लॉज है कि किसी भी तरह की सेक्सुअल डिमांड या फिर उससे रिक्वेस्ट करना, किसी भी काम को करने के बदले वुमेन से इस तरह की डिमांड करना भी सेक्सुअल हैरेसमेंट है। तीसरा क्लॉज है कि किसी भी महिला को अश्लील वीडियो दिखाना, पोर्नोग्राफी दिखाना या पिक्चर दिखाना भी सेक्सुअल हैरेसमेंट माना जाएगा। और चौथा क्लॉज है सेक्सुअल कलर्ड रिमार्क करना, किसी भी वुमेन के बॉडी पार्ट्स पर रिमार्क करना, उस पर कमेंट करना सेक्सुअल हैरेसमेंट की कैटेगरी में रखे गए हैं और उसे BNS के Section 75 के तहत पनिशमेंट दी जाएगी। तो अगर हम पनिशमेंट की बात करें तो इसमें जो तीन क्लॉज बताए गए हैं 1 से लेकर 3 तक, अगर उसके अंतर्गत कोई व्यक्ति गिल्टी पाया जाता है तो उसे 3 साल की रिगोरस पनिशमेंट दी जाएगी, यानी कि कठोर कारावास दिया जाएगा, वो भी 3 साल का। प्लस इसमें फ़ाइन का भी प्रोविज़न है या फिर दोनों ही लगाए जा सकते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति चौथे क्लोज के अंतर्गत गिल्टी पाया जाता है तो उसे 1 साल की सज़ा दी जाएगी, प्लस उसमें फ़ाइन का भी प्रोविज़न है या, या फिर उसमें दोनों लगाए जा सकते हैं। तो ये था Bhartiya Nyaya Sanhita का Section 75 जो कि सेक्सुअल हैरेसमेंट को डील करता है। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।